इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है यह सूख्षम जीवो को पैदा करने वाले संक्रमन के विकास को मारता है और रोकता है, जिससे संक्रमन साफ हो जाता है और लक्षनों से रहत मिलती है. यह उन रसायनों की रहाई को भी रोकता है जो खुझली, लालिमा और सूझन जैसे लक्षन पैदा करते हैं. इसलिए यह दवा इन संक्रमनों के कारण होने वाली सूजन से राहत देती है। आपको टोपी फोटेनेक्स टॉपिकल सस्पैंशन का उपयोग तब तक करना चाहिए जब तक यह निर्धारत किया गया हो। भले ही आपके लक्षन गायब हो जाएं। अन्यता वे वापस आ सकते हैं। आप जिस प्रकार के संक्रमन का इलाज कर रहे हैं, उसके आधार पर यह कई सप्ता हो सकता है। आपका संक्रमन पूरी तरह से ठीक हो जाने के बाद भी, लक्षनों को वापस आने से रोकने के लिए आपको इसे कभी-कभी लगाना पड़ सकता है। अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार इस दवा का प्रयोग खुराक और अवधी में करें। उप्योग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जाँच करें। टोपिफोट एनेक्स टॉपिकल सस्पेंशन तीन दवाओं से मिलकर बना है। क्लोट्रिमाजोल, क्लोबेटासोल और नियोमाईसिन जो तवचा के संक्रमन का इलाज करते हैं। क्लोट्रिमागोल एक एंटी फंगल है जो फंगस को खुद के लिए सुरक्षा कवच बनाने से रोक कर उनके विकास को रोकता है। क्लोबेटासोल स्टेरोइड दवा है। यह कुछ रासायनिक संदेशवा हकों यानि की प्रोस्टाग्लेंडन्स के उतपादन को रोकता है जो तवचा को लाल, सूजे हुए और खुजलीदार बनाते हैं। नियोमाइसन एक एंटी बाउटिक है। यह महत्वपून कारियों को करने के लिए बैक्टीरिया द्वारा आवश्यक आवश्यक प्रोटीन के संचलेशन को रोक कर बैक्टीरिया के विकास को रोकता है। देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन अल नोटिफिकेशन पर सेट करें और आवादी.